जी मैं ये बताना चाहता हूँ कि हमारे भारत में गायक तो बहुत होते हैं लेकिन गायकों के साथ साथ अच्छे इंसान होना मानवता के लिए कुछ काम आना वो अब जागरुकता बढ़ रही है और इंडियन आइडल सीजन वन के सारे जितने भी प्रतीस परदी थे उन लोगों ने ये जीतेगा फिर से इंडिया मेरा राश्खेर फाउंडेशन दोनों के साथ जुड़े बहुत सारी संस्थाएं और भी जुड़ी ये देखिए सब नाम जुड़े हैं यहां पर हीग एफम है वी हैल्प वेलफेर है अब राइट आउट्डोर है सरोज है और स्वर्भ आलाप है इस तरह कि बहुत सारी संस्थ जुड़े और उनोंने इस पूरे प्रयोजन को सिद्ध किया और इसका मैं भी हिस्सा हूं मुझे कुशी मिली मैं इंडियन आइडल की सीजन वन की पूरी टीम को इसलिए बधाई देता हूं शुपकामनाय देता हूं कि अपने अपने काम में तो सब लगे ही हुए हैं लेक अपिर से इंडिया गाना देखते वे जो पेंडमिक से अभी हम लोग गुजरे हैं जिस आलात से तो उसके बाद यह गाना एक नहीं मंग उत्सा भरता है हमाने दिलों में और सच कहूं तो गाने को सुनते वे आंक भी भराई क्यूंकि वाकई जिस आलात से इंडिया गुज हिट से भी हिट होगा आप कोई प्रोजेक्ट जो आने वाले हैं तो आपता है दर्शक इंतिजाब करना है है मेरे कोई जाधा प्रोजेक्ट है नहीं फिल्मों का तो ऐसा है कि अगर कोई रोल मुझ पर सूट करता है तो बजे ही लोग कास्ट करते हैं वैसे अभी मैं ठीव जाना चलम है और अभी मैं शो देखते राये हूं जीते का फिसरे इंडिया कमाल मतलब कमाल मौत समय के बाद ऐसा एक इंस्पाइरिंग गाना सुनने को मिला कैलाज जी को विशाल जी को अभिशेग जी को और उनके जो फांडेशन है वी हेल्फ वेलफेर फांडेशन, कैला मैं सब में कमाल गाया है